हेलो ऑफिसर्स, स्वागत है आप सभी लोगों का रीजनिंग के इस प्यारे सी क्लास में। यस, सो गुड मॉर्निंग आप सभी को। Vanshika, Janvi, Chirag, Somen, Suraj, Shweta, Mandy, Srishti, good morning आप सभी को। ओके, तो आज के इस सेशन में एक और प्यारा सा टॉपिक जो हमें क्लर्क और पीओ दोनों के एग्जामिनेशंस में प्री और मेंस दोनों स्टेजेस में देखने को मिलता है, उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं CODING DECODING इस टॉपिक को। अगर एग्जामिनेशन में इस टॉपिक के वेटेज की मैं बात करूं तो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में इस टॉपिक का आजकल वेटेज जीरो मार्क से लेकर पांच मार्क तक होने लगा है। ठीक है, मतलब आज कल जीरो से पांच का मतलब क्या है, पहले इस टॉपिक पर क्वेश्चन पूछे ही जाते थे, पर अभी क्या हुआ है ना कि मल्टीपल शिफ्ट्स में पेपर सेटर को एक चीज इंश्योर करनी होती है कि कोई भी शिफ्ट में सेम पेपर हमें देखने को ना मिले। तो कुछ शिफ्ट्स में ये टॉपिक पर क्वेश्चन देखने को मिलते हैं तो कुछ में नहीं देखने को मिलते। ठीक है, पर टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है एंड बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है। ठीक है, Avantika ji only and only few भी कवर हो जाएगा, टेंशन मत लीजिए। ठीक है, जो भी पोर्शंस, जो भी पार्ट नहीं बचे हैं उनके लिए सेपरेट वीडियोस आपको मिलेंगे, तो उसका टेंशन मत लेना। ठीक है, टेंशन मत लीजिए। चलिए तो CODING DECODING की शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले मुझे जरा ये बताओ, आप में से कितने लोगों को CODING DECODING के बारे में आइडिया है, बताइए। मनोज साहू जी, सिलोजिज्म में बस only and only a few बचा है, ठीक है, उसके अलग से वीडियोस आपको मिलेंगे। निकिता जी, सिलोजिज्म के रिवीजन आने वाले सेशंस में होंगी। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि CODING DECODING ही नहीं पता है, झूठ बोल रहे हो आप सब। आप सभी को CODING DECODING के बारे में आइडिया है, कैसे मैं बताता हूं। चैटिंग करते हो ना, करते हो कि नहीं करते हो चैटिंग, बताओ। चैटिंग करते वक्त ये लिखते हो कि नहीं लिखते हो? आगे बहुत कुछ, ठीक है, मुझे यहां तक ही पता है, बाकी आगे का नहीं पता है। चैटिंग करते वक्त ये सारी चीजें लिखते हो कि नहीं लिखते हो? लिखते हो ना सब लोग।
क्या ही है ये? CODING DECODING ही है ये। जीडी क्या है, जीएन क्या है, गुड नाइट, एसडी क्या है, स्वीट ड्रीम्स, टीसी क्या है, जो कुछ भी है। क्या किया आपने? गुड नाइट, जो रेगुलर पैटर्न में इंफॉर्मेशन थी उस उस इंफॉर्मेशन को किसी लॉजिक से, ऐसा लॉजिक जो सामने वाले को पता हो सिर्फ, हर किसी के कोड्स अलग अलग होते हैं, है ना, तो जो लॉजिक सिर्फ सामने वाले को पता है, इस लॉजिक से उसको किसी दूसरे फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया, तो ये कोड हुआ। तो कोडिंग क्या हुई? जो भी रेगुलर इंफॉर्मेशन होती है उस रेगुलर इंफॉर्मेशन को किसी लॉजिक के मदद से दूसरे फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करना कोडिंग होता है। ठीक, तो आपने अपनी एंड से कोड कर दिया, अब ये मैसेज चला गया सामने वाले के पास। सामने वाला सोच रहा है ये जी एन एस डी तो ठीक है, टी सी इसके आगे कुछ कुछ लिखा है, क्या मतलब हो सकता है इसका? तो सामने वाला इंसान इसका लॉजिक समझकर ओरिजिनल मैसेज समझने की कोशिश करता है, उसको कहता है डिकोडिंग। अब पता है सभी को CODING DECODING? बताओ CODING DECODING पता है कि नहीं, आप बताओ। ठीक है, ये तो CODING DECODING क्या है मैंने आपको बता दिया। अब एग्जामिनेशन में CODING DECODING पर कितने टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं प्रीलिम्स एग्जामिनेशन की, तो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में लेटर कोडिंग पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, और चाइनीज कोडिंग पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेटर कोडिंग और चाइनीज कोडिंग प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में पूछी जाती है, ठीक है। तो लेटर एंड चाइनीज कोडिंग हमें प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में फेस करनी है। मेंस एग्जामिनेशन में क्या होता है? मेंस एग्जामिनेशन में अल्फा न्यूमेरिक सिंबल कोडिंग पूछी जाती है, जिसमें अल्फाबेट्स हो, नंबर्स हो, सिंबल्स हो, अल्फा न्यूमेरिक सिंबल कोडिंग, ठीक है। मेंस एग्जामिनेशन में कंडीशनल कोडिंग पूछी जाती है, ओके। तो ये सारी चीजों से हम डील करेंगे, ठीक है। शुरुआत कहां से करेंगे? लेटर टू लेटर कोडिंग से करेंगे, बट CODING DECODING में चलने से पहले कुछ चीजें पता होना जरूरी है जिनका रेफरेंस अल्फाबेट्स है, ठीक है। बाइनरी मेंस एग्जामिनेशन में आती है मायरा जी, ठीक है। मेंस के टाइम पे मैं आपको बाइनरी भी बता दूंगा, टेंशन नहीं ले, बाइनरी कोडिंग वगैरह सारी चीजें मैं आपको बता दूंगा, नो वरीज, ठीक है। हाँ, मैं कुछ तो पूछ रहा था अभी, क्या पूछ रहा था? एबीसीडी, हाँ अल्फाबेट से याद आया। मैं आप लोगों से पूछ रहा था कि लास्ट जो अल्फाबेट का सेशन हमारा हुआ था उसमें हम लोगों ने अल्फाबेट के पोजिशनल वैल्यूज याद किए थे, हर किसी को याद है? बताओ, हर किसी को पोजिशनल वैल्यूज याद है क्या?
ठीक है, ये पहला, ये पांचवा, ये दसवां लेटर, ये पंद्रहवा लेटर, ठीक, ये बीसवां लेटर, ये पच्चीसवा और ये छब्बीसवां लेटर। सबको याद है ये? ये ये सभी को याद है तो बताओ, पहला लेटर कौन सा होता है? ए। पांचवा लेटर कौन सा होता है? ई। जे दस, O fifteen, T twenty, Y twenty five and Z twenty six. Yes, याद है ना सबको? बढ़िया। अभी आज के सेशन में एक और चीज हमें सीखनी है और वो क्या है, अल्फाबेट से ही रिलेशन है उसका, रिवर्स पेयर्स। क्या सीखना है हमें आज? Reverse pairs. ये रिवर्स पेयर्स क्या होता है सबसे पहले तो मैं ये आपको बता दूं, ठीक है। तो रिवर्स पेयर्स क्या होते हैं, देखो मैं क्या कर रहा हूं, ये इंग्लिश के जो अल्फाबेट्स है ना, ये पहला अल्फाबेट ए, इसका कनेक्शन हमने किसके साथ लगा दिया? लास्ट अल्फाबेट के साथ। पहले का कनेक्शन लास्ट से रिवर्स पेयरिंग कर रहा है। दूसरा अल्फाबेट बी, इसको पेयर कर दिया सेकंड लास्ट से। तीसरा अल्फाबेट सी पेयर कर दिया थर्ड लास्ट से। चौथा अल्फाबेट डी पेयर कर दिया फोर्थ लास्ट से, ठीक है, and so on. D, E का वी, एफ का यू, जी का T, G H S I R J Q K P, ठीक है। तो रिवर्स पेयर्स क्या होते हैं समझ में आ गया सबको, तो वाई लिखो। सभी को रिवर्स पेयर्स अगर समझ में आ गए हैं तो वाई लिखो। कोडिंग डिकोडिंग में इंपॉर्टेंट है रिवर्स पेयर्स का जानना। निशा जी गुड मॉर्निंग, चलो जल्दी से सेशन के फ्लो में आ जाओ जो लोग अभी अभी जुड़े हैं। तो रिवर्स पेयर्स मतलब पहले का लास्ट के साथ, सेकंड का सेकंड लास्ट के साथ, एंड सो ऑन। कितने रिवर्स पेयर्स हमें मिले? टोटल तेरह रिवर्स पेयर्स हमें मिले। ये तेरह के तेरह रिवर्स पेयर्स याद रखने, किस किस को याद है? तेरह के तेरह रिवर्स पेयर्स किस किस को याद है? जिनको नहीं है अगले पांच मिनट में सारे के सारे याद हो जाए, ठीक है। पर उससे पहले ये मुझे बताओ, ये ज्यादा क्रांतिकारी काम बचपन में स्कूल में कॉलेज में कितने लोगों ने किया है? मतलब एक चीज है ना, स्कूल कॉलेज में बड़ी दिमाग खराब करती थी चीजों को रटना। नहीं, मुझे रटना कभी अच्छा नहीं लगा, चीजें याद रहती नहीं थी। फिर मैं क्या करता हूँ, फिर मैं क्या करता था कि चीजों को याद रखना आसान हो जाए इसीलिए मैं कुछ भी अतरंगी शॉर्टकट्स बना लेता था, ठीक है। तो ऐसे ही इन तेरह रिवर्स पेयर्स का कुछ शॉर्टकट है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, अतरंगी कहानी है, ठीक है। तो ये कहानी एक मियाँ बीबी की कहानी है।
ठीक है, नई नई शादी हुई होती है, नई नई शादी होने के बाद मतलब वो चलती रहती है, आठ सात आठ दस दिन रस्में चलती रहती है, ठीक है, आठ दस दिन के बाद वो सारी शादी की रस्में वगैरह ख़त्म हो जाती है। फिर क्या हो जाता है, एक दिन आराम से संडे को बालकनी में बैठकर मियाँ बीबी चाय पी रहे। अब चाय पीते पीते क्या होता है, हस्बैंड से चाय का कप गिरता और टूट जाता है। भाई साहब, फिर जो उन दोनों में बवाल होता है, हैं मैंने इतनी गंदी चाय बनाई कि तुमने मेरी बनाई चाय फेंक दी, देखती हूँ तुम्हें, ठीक है, खत्म होता ही नहीं है, पाँच छः घंटे उनके बीच में झगड़ा चलता रहता है। जैसे तैसे पाँच छः घंटे के बाद झगड़ा खत्म हो जाता है। फिर आ, अगला दिन Monday, Monday to Saturday office के काम रहते हैं सभी को, तो ऑफिस के काम के चक्कर में ही याद रहता ही नहीं है कि हमें झगड़ना है, है ना। पर बीच बीच में जैसे ही याद आ जाता था कि यार इसने तो मेरी चाय की कप तोड़ी थी, है ना, बीच बीच में फिर से वो बीबी हस्बैंड को याद दिला रहे थे, ज़्यादा बोलना मत, मुझे याद है पिछले संडे क्या किया था तुमने, याद है मुझे। ये इससे हस्बैंड हो जाता है फ्रस्ट्रेट। अगला संडे आता है, फिर अगले संडे को क्या हो जाता है, फिर से दोनों बालकनी में बैठ के चाय पी रहे होते हैं, चाय से याद आ जाता है पिछले संडे क्या हुआ था। फिर से उनके दोनों में बीच में फिर महाभारत शुरू हो जाती है, ठीक है। ये बार बार के झगड़े में है ना, अब ध्यान से सुनो, अब आगे इंपॉर्टेंट कहानी है। इस बार बार के झगड़े से हस्बैंड हो जाता है परेशान। क्या हुआ, कौन परेशान हुआ? बार बार के झगड़े से हस्बैंड परेशान हुआ और हस्बैंड ने परेशान होके क्या कहा, ठीक है, ध्यान से सुनिए। बार बार के झगड़े से परेशान कौन हुआ? हस्बैंड परेशान हुआ और हस्बैंड ने परेशान होके कहा मान लो। हस्बैंड ने परेशान होके कहा मान लो आज इवनिंग। कहानी में परेशान कौन हुआ? हस्बैंड हुआ। हस्बैंड ने परेशान होके क्या कहा? मान लो आज इवनिंग। वो बोलता है मुझसे एक चाय का इत्तू सा कप टूटा था, इसके लिए मेरा हफ्ते भर दिमाग खराब किया। अब हस्बैंड का अलग फ्रस्ट्रेशन, बोलता मैं तुम्हें दूध वाले इतने बड़े बड़े छह कप ला के दूंगा, ठीक है। क्या कहता है? मान लो आज इवनिंग सिक्स दूध वाले कप। क्या कहा उसने? कौन परेशान हुआ था? फ्रस्ट्रेट कौन हुआ था? हस्बैंड। फ्रस्ट्रेट होके क्या कहा उसने? मान लो आज इवनिंग सिक्स, सिक्स के स्पेलिंग में कॉम्प्रोमाइज है, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्स दूध वाले कप। आगे क्या कहता है वो? आगे कहता है सिक्स दूध वाले कप बाय इंडियन रेलवे जाकर। फ्रस्ट्रेट कौन हुआ था कहानी में? हस्बैंड। फ्रस्ट्रेट होके क्या कहा उसने? मान लो आज इवनिंग सिक्स दूध वाले कप बाय इंडियन रेलवे जाकर गेट वे ऑफ इंडिया से लेके आऊंगा। ठीक, ये सब कहानी उसकी वाइफ सुनती है और बहुत प्यार से सुन रही होती है वो। हाँ क्या बोल रहा है जरा सुनती हूँ मैं, ठीक है। तो ये सब कहानी सुनकर उसकी वाइफ बोलती है, उफ कितना पकाते हो। ठीक है, पूरे के पूरे तेरह पेयर्स आपके सामने, आपको कुछ नहीं करना है। ए टू जेड तेरह पेयर्स आपके सामने हैं। अब भूल कर दिखाओ ये तेरह पेयर। एक बार कहानी के रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है, फिर जिंदगी में ये तेरह पेयर्स भूलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और एग्जामिनेशन हॉल में जो चीटिंग करते हैं ना, रफ शीट पर पेपर शुरू होने से पहले लिख लो लिख लो सारे रिवर्स पेयर, वो भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो इस कहानी में फ्रस्ट्रेट हुआ था हस्बैंड, एच एस हस्बैंड। कहा था उसने, मान लो आज इवनिंग सिक्स दूध वाले कप बाय इंडियन रेलवे जाकर गेटवे ऑफ इंडिया से लेके आऊंगा। उसकी बीवी सुनते हो, बहुत ही बोर आदमी हो। ठीक है, तो सारी के सारे रिवर्स पेयर्स हो गए। तो अल्फाबेट इस चैप्टर से ये सारा बेसिक नॉलेज हमें रिक्वायर्ड था ताकि CODING DECODING में हम अच्छे से परफॉर्म कर सकें। ठीक है, तो चलो अभी क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला question letter to letter coding. देखो अब इसमें हिंदी में क्वेश्चन नहीं है, चिल्लाना नहीं, क्योंकि CODING DECODING के क्वेश्चन की जरूरत पड़ती ही नहीं है। सीधा सीधा यहां पर है, एक किसी लैंग्वेज में साउथ को ये कहा जाता है तो दिल्ली को ये कहा जाता है, आपको बताना है नोएडा को क्या कहा जाएगा। ठीक है, ओके, चलो, तो इसमें हिंदी की जरूरत नहीं है, सब लोग आंसर करो। साउथ का कोड दिया है हमें, ठीक, दिल्ली का कोड दिया है हमें।
हमें नोएडा का कोड बताना है। लॉजिक मिल गया, कहानी ने कितना बड़ा काम कर दिया देखो, जो कहानी अभी हमने पढ़ी थी कितना बड़ा काम कर दिया। ठीक, S H reverse pair, L O reverse pair, of gateway of India husband, दूध वाले evening low husband Indian railway, सारे के सारे क्या है, रिवर्स पेयर्स है। ठीक है, तो नोएडा का कोड जो बनेगा उसमें भी क्या आना चाहिए था, सारे के सारे रिवर्स पेयर्स आने चाहिए थे। ठीक है, तो एन का रिवर्स पेयर एम, ओ का रिवर्स पेयर एल, आई का रिवर्स आर, डी का रिवर्स दूध वाला आज। तो M L R W Z, M L R W Z, option C स्वाहा। ठीक है, आंसर मिल गया हमें। यहां से सीखने लायक इंपॉर्टेंट चीज देखो, लर्निंग जब चल रही हो ना, अगर सिस्टमैटिकली लर्निंग हो तो जब हम आगे चल के एडवांस्ड क्वेश्चन डिस्कस करते हैं तो हमें परेशानी नहीं होती है। ठीक है, ओके, तो आगे चल के परेशानी ना हो इसलिए हमें क्या करना है, इसलिए हमें लर्निंग जब हम कर रहे हैं तभी सारी चीजें सिस्टमैटिकली सीखनी है। ये पैटर्न को हम क्या कहते हैं, इस पैटर्न को हम कहते हैं लेटर टू लेटर कोडिंग। क्या कहते हैं, लेटर टू लेटर कोडिंग। क्यों? अरे क्यों? क्योंकि इसमें हर एक जो लेटर आया था उस लेटर को रिप्रेजेंट करने के लिए जो कोड दिया है वो भी क्या है, एक लेटर ही है। तो लेटर के लिए लेटर ही कोड बनकर आया, तो ये क्या हुआ, लेटर टू लेटर कोडिंग। अगला क्वेश्चन सॉल्व करना लेटर टू लेटर कोडिंग पर ही है। बताइए क्या आंसर है। सर्च का कोड दिया है, सर्च का कोड दिया है यूजीसी तेज, मंथली का कोड दिया है, O Q P V, O Q P V J N A.
अब क्या है, समझ में आ गया? अब अब यहां पर क्या हो रहा है, पैटर्न समझना बहुत जरूरी है। तो चलिए पैटर्न समझते हैं। देखिए अब जो पहला एग्जाम्पल था उसमें रिलेशन क्या लग रहा था, उसमें रिलेशन रिवर्स लग रहा था, हर एक लेटर का रिवर्स लेटर लिया गया था। इसमें देखते हैं एस के बाद एस के लिए जो लेटर लिया गया वो क्या लिया गया, यू। इंग्लिश अल्फाबेट्स अगर हम देखेंगे तो ये क्या होता है, एस टी यू, यानी अगला दूसरा लेटर, एस के आगे का दूसरा लेटर है, यानी ये रिलेशन क्या हुआ, प्लस टू। अगला लेटर लेंगे तो प्लस रिलेशन कहेंगे, पिछला वाला लेटर लेंगे तो माइनस रिलेशन कहेंगे। ठीक, अब इंग्लिश अल्फाबेट में ई एफ जी, ई का अगला दूसरा लेटर लिया है, यानी ये भी क्या रिलेशन हुआ, प्लस टू का। B C plus two, S T plus two, D E plus two, H I J plus two. तो सारा का सारा रिलेशन किसमें चल रहा है, प्लस टू में चल रहा है। मंथली में देखते हैं, N O plus two, P Q plus two, O P plus two, U V plus two, I J plus two, M N plus two, Z A plus two. Y का ए प्लस टू कैसे हुआ? वाई के बाद आता है जेड, अब जेड के आगे कुछ नहीं है, तो सिर्फ लेटर टू लेटर कोडिंग में वाई का प्लस टू अगर निकालना है तो जेड के आगे काउंटिंग हम कंटिन्यू। बात समझ में आ गई सबको? चलो, तो यहां पर सारा का सारा लॉजिक हमें क्लियर है, प्लस टू का पैटर्न चल रहा है, तो सुप्रीम का कोड निकाल लेते हैं। एस का plus two T U, U का plus two V W, P का plus two Q R, R का plus two S T, E का plus two F G, M का plus two N O, E का प्लस टू एफ जी। ठीक है, तो U W R T G O G, U W R T G O G, option D is absolutely correct answer. ठीक है, अब ध्यान से सुनो, क्या चाहिए? लेटर टू लेटर कोडिंग जल्दी करनी है, एक्यूरेट करनी है, तो क्या चाहिए? कोई बताएगा मुझे? लेटर टू लेटर कोडिंग अगर जल्दी करनी है और एक्यूरेट करनी है तो इंग्लिश के अल्फाबेट्स पर अच्छी कमांड चाहिए। कोई भी अल्फाबेट आपको दे दिया जाए, कोई भी इंग्लिश का अल्फाबेट आपके सामने आ जाए, तो उसके आगे के पांच छह अल्फाबेट्स और पीछे के पांच छह अल्फाबेट्स आपको तुरंत क्लिक होने चाहिए, है ना। पर प्रैक्टिस, प्रैक्टिस से अच्छी अल्फाबेट पर पकड़। कोई भी अल्फाबेट सामने आ गया तो उसके पहले तीन चार, आगे तीन चार, जो हमने नर्सरी वर्सरी में किया था, अल्फाबेट्स जो सीखे थे जूनियर केजी वगैरह में, वो अल्फाबेट्स पर बेस्ड क्वेश्चन है। ठीक है, अब किसी की कमांड अच्छी नहीं है अल्फाबेट पे तो लिखो आज दस दस बार अल्फाबेट्स लिखो सारे, दस दस बार रिवीजन करो सबका।
ठीक है, ओके। स्टेटमेंट वाला भी होगा निकिता जी, स्टेटमेंट वाला भी CODING DECODING होगा, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, ये जो अल्फाबेट्स के अल्फाबेट्स पर बेस्ड रिलेशंस आ रहे हैं, ये रिलेशंस हम लोगों ने अभी तक दो देखे। कौन सा रिलेशन देखा? एक देखा रिवर्स रिलेशन जो फर्स्ट एग्जांपल में था, अभी देखा हमने प्लस वाला रिलेशन जो इस एग्जांपल में था। जैसे प्लस वाला रिलेशन होता है वैसे माइनस वाला रिलेशन भी होगा, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन देख लेते हैं। रिमूवल का कोड दिया है, रिमूवल का कोड दिया है M B W P N F S. Other का कोड दिया है S F I U P, S F I. यहाँ पे पैटर्न मिला के आप देखो। अब थोड़ा सा अलग खेल खेला है, किसको समझ में आया ये खेल? पहला जो एग्जाम्पल हम लोगों ने देखा उसमें क्या हुआ था, जो पहला लेटर था उसका कोड पहले पोजीशन पर आया था, जो दूसरा लेटर था उसका कोड दूसरे पोजीशन पर आया था, सेम तीसरे लेटर का कोड तीसरे पोजीशन पर, एंड सो ऑन। सेम चीज सेकंड एग्जांपल में भी हुई, ठीक है। तो यहां पर कुछ ऐसा नहीं है, यहां पर क्या हो रहा है, आर का प्लस वन, ई का प्लस वन, एम का प्लस वन, ओ का प्लस वन, वी का प्लस वन, ए का प्लस वन, आर का प्लस वन। यानी यहां पर रिलेशन तो प्लस वन में ही है, पर ये पैटर्न ऐसा है क्या? पैटर्न ऐसा नहीं है। पैटर्न क्या है इसमें? पैटर्न क्रॉस पैटर्न है, ठीक है। क्रॉस पैटर्न का मतलब क्या? क्रॉस पैटर्न का मतलब जो पहला लेटर है उसका कोड आखिरी पोजीशन पर, सेकंड लेटर का code second last, second last का सेकंड पोजीशन पर, एंड लास्ट का फर्स्ट पोजीशन, ठीक है। तो लेटर टू लेटर कोडिंग जब भी हम सीख रहे हो, दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। कौन सी दो चीजें हैं वो ध्यान से सुनना। लेटर टू लेटर कोडिंग में दो चीजें, सबसे पहली चीज रिलेशन। लेटर के लिए जो कोड बन के लेटर आ रहा है उसमें क्या रिलेशन लगता है, और दूसरा पैटर्न, कौन से पैटर्न में वो सारी चीजें चल रही है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, रिलेशन समझ में आ गया सबको? रिलेशन क्या होता है जो हमने देखा, रिलेशन क्या होता है? पहले इसमें हमने देखा रिवर्स रिलेशन, ठीक है, वैसे ही हमने रिलेशन में देखा कि प्लस वाला रिलेशन भी हो सकता है, वैसे माइनस वाला रिलेशन भी हो सकता है। ठीक है, तो रिलेशन ये तीन हो सकते हैं। पैटर्न, पैटर्न ये दो ही होते हैं। पैटर्न क्या हो सकता है? एक तो फेस टू फेस पैटर्न हो सकता है, ये वाला, नहीं तो दूसरा क्रॉस पैटर्न हो सकता है, ये वाला। समझ में आ गया? यस नीतीश कुमार जी, कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, ठीक है, कुछ भी पॉसिबल हो सकता है। ओके, अब, अब और इंटरेस्टिंग होगा, धीरे धीरे और इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि banking एग्जामिनेशन की खासियत ही है। देखो banking एग्जामिनेशन का एक अच्छा चीज मुझे पसंद है, वो क्या है पता है? मतलब मैंने पर्सनली भी सिर्फ इसी रीजन की वजह से banking एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन चूज किया। banking एग्जामिनेशन का सिलेबस बहुत कम है, सिलेबस बहुत कम है तो हमें एग्जैक्टली पता है हमें क्या क्या करना है, पर इसमें थोड़ा सा एक ये करना पड़ता है कि उस सिलेबस के डेप्थ में जाना पड़ता है, बहुत डिटेल में सारी चीजें, क्योंकि एग्जामिनर क्वेश्चन पूछते वक्त वेरिएशन करता रहता है। ठीक है, वो, वो आसान है, कंपैरेटिवली वो आसान है। ओके, तो चलो ये समझ में आ गया। तो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, ये चीज तो हमें पता चली, लेटर टू लेटर कोडिंग में हमें रिलेशन भी समझने हैं, पैटर्न भी समझने हैं। रिलेशन तीन है हमारे पास, पैटर्न दो है। अब एग्जामिनर के पास स्कोप नहीं है, पेपर सेटर के पास स्कोप नहीं है, वो इसी में खेलता रहेगा। ठीक है, देखो अब वो क्या क्या खेल रहा है, क्या क्या खेल रच रहा है। देखिए, प्रेज नहीं, जो कुछ भी उसका प्रोनाउंसिएशन है, पराइज, P A R I S E, T C R G U K T. देखो उसने क्या खेल रचा है इधर, थिंग्स का code K J V U I P, K J V U I. आप मेंस लेवल के भी क्वेश्चन कराएँगे आफ्टर क्लास, तो निकिता जी कराऊँगा, ठीक है। मेंस में जो अल्फ़ाबेट सिंबल्स वाले क्वेश्चन आते हैं ना, सेशन के आखिरी में कराऊँगा।
काजल जी मैंने बैंक का पेपर दिया नहीं, क्लियर भी किया है, आरआरबी में सिलेक्शन हो भी गया था फर्स्ट अटेम्प्ट में, ओके, बट टीचिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट था तो फिर आरआरबी में कभी जॉब किया ही नहीं। ऑप्शन बी। चलो खेल समझ में आ गया यहाँ पर क्या खेला जा रहा था। देखो अब हम लोगों ने पैटर्न दो सीखे, ठीक है, दो पैटर्न कौन से सीखे, एक तो फेस टू फेस पैटर्न सीखा, दूसरा क्रॉस पैटर्न सीखा। रिलेशन तीन सीखे, plus minus relay, plus minus relation, reverse relation. इसमें हो क्या रहा है पता है आपको? बता दूं, R S T relation plus two, A B C relation plus two, P Q R relation plus, ठीक, I J K relation plus two, S T U relation plus two, F G relation plus two. तो कहानी वही है जो हमने अभी तक सीखा, उसके बाहर क्वेश्चन गया क्या? नहीं, बस जो पहले पूरे वर्ड पे अप्लाई हो रहा था अब आधे आधे वर्ड पे अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो एक बात, अब एक प्रोसेस डिफाइन कर लेते हैं कि किस प्रोसेस से ये क्वेश्चंस हमें टैकल करने हैं। देखो प्रैक्टिस से ये तीस सेकंड के अंदर सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो देखो कैसा है, सबसे पहले हम फेस टू फेस पैटर्न में तीन रिलेशन चेक करेंगे। कौन से? ये रिवर्स रिलेशन है क्या, प्लस माइनस है क्या, ये चेक करेंगे। अगर फेस टू फेस पैटर्न में नहीं मिला हमें तो हम क्या करेंगे, क्रॉस पैटर्न में तीन रिलेशन चेक करेंगे, ठीक। फेस टू फेस में भी नहीं मिला, क्रॉस में भी नहीं मिला, तो हम क्या करेंगे, हम पार्टीशंस बनाएंगे और पार्टीशंस में फिर से यही काम करेंगे। खत्म खत्म खत्म, चिराग खत्म, इतना ही है, इतना ही है, क्योंकि एग्जामिनर सिर्फ इसी के बीच में खेलेगा। ओके, तो अब हमें इंडियन का कोड चाहिए था, चलो इंडियन का कोड निकाल लेते हैं। टी का plus two, T E F, N का plus two, O P, I का प्लस टू, जे के, एन का प्लस टू, ओ पी, ए का प्लस टू, बी सी, आई का प्लस टू, जे के। तो F P K P C K, F P K P C K, option B is absolutely correct answer. अभी समझ में आ गया सबको? अरे यार देखो, एक चीज मैंने आप लोगों से कही है कि आप चीजों को जितना कॉम्प्लिकेटेड मान लोगे, चीजें उतनी कॉम्प्लिकेटेड बनती जाएगी, ठीक है। आपका माइंड सेट आपके लाइफ में किसी भी चीज में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या माइंड सेट के साथ आप वो चीज कर रहे हो? आप कोई चीज को सीखते वक्त पहले से ही दिमाग बना लोगे ना यार ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, ये तो बहुत मुश्किल है, तो फिर वो जिंदगी भर मुश्किल रहेगी।
ठीक है, जब थॉमस एडिसन ने बल्ब बनाने का एक्सपेरिमेंट शुरू किया था तो उनका विश्वास था कि मैं सक्सेसफुल बनूँगा। तो उस विश्वास के कारण जब उनको हजारों फेल्योर्स मिले, उन हजारों फेल्योर्स ने इंपैक्ट नहीं डाला। क्यों? क्योंकि उन्हें विश्वास था कि हाँ मुझे कामयाबी मिलेगी। माइंडसेट, सारा का सारा माइंडसेट। ठीक है, तो फिर चीजों की तरफ देखने का नजरिया बदल दीजिए। अरे आंसर निकाला क्या हमने? हाँ निकाला। चलो आगे चलते हैं। अब ये इसको हम चाइनीज कोडिंग कहते हैं। ये क्या है? चाइनीज कोडिंग। हमें किसका कोड चाहिए? हमें एमजेड का। अब जरा सबसे पहले पैटर्न को समझते हैं। आंसर निकालने से पहले ये है क्या, ये समझना जरूरी है। अब हमें क्या दिया है? In a certain code language problem a million issue. इसके ट्रांसलेशन की जरूरत नहीं है क्योंकि हिंदी में भी ये क्वेश्चन ऐसे ही दिखेगा। हिंदी में आपको क्या दिखेगा? कोई एक कूट में, कोडिंग को कूट कहते हैं हिंदी में, ये मुझे नहीं समझ में आया क्यों कहते हैं, बट कहते हैं। हाँ, कोई एक कूट भाषा में प्रॉब्लम अ मिलियन इशू को लिखा जाता है। हिंदी में सिर्फ इसका ट्रांसलेशन अवेलेबल रहेगा, को लिखा जाता है, ये एज इट इज आपको मिलेगा, इसका कोई ट्रांसलेशन नहीं। ठीक है, तो अब जरा देखो इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। इस क्वेश्चन का मतलब है प्रॉब्लम अ मिलियन इशू। इसका कोड है ये वाला, मतलब इन चार वर्ड्स को ये चार कोड्स रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, इन चार वर्ड्स को ये चार कोड्स, इन चार वर्ड्स को ये चार, इन चार को ये चार, ऐसा यहाँ पे चल रहा है कहानी। हमें क्या पूछा है? एम जेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ठीक है, एम जेड यहाँ पर नहीं था, एम जेड यहाँ पर प्रेजेंट है, यहाँ से दूसरा कोड एम जेड है, तो जाहिर सी बात है कि दूसरा वर्ड एम जेड को रिप्रेजेंट करेगा। कर देते ऑप्शन बी आंसर, कर दे क्या ऐसा? कर देगा। एम जेड दूसरा है तो इधर का दूसरा कोड भी है उसी का होगा। ये नहीं करना है, ठीक है। इतना आसान होता तो पचास साठ हजार की सैलरी के नौकरी के लिए थोड़ी पूछा जाता है ना। ये इतनी आसान चीजें करके पचास साठ हजार सैलरी कौन देगा आज के टाइम में? ये इतना समझदार तो हम भी है, है ना। तो चलो इसको देख लेते हैं सॉल्व कैसे करना है। सबसे पहले, सबसे पहले जिसको भी ढूंढना है उसको इंफॉर्मेशन में स्पॉट करो। हमें किसको ढूंढना था? एमजेड को। स्पॉट करो एमजेड को। एमजेड पहले स्टेटमेंट में नहीं है, एमजेड सेकंड में नहीं है, एमजेड हमें थर्ड स्टेटमेंट में मिला, एमजेड फोर्थ स्टेटमेंट में नहीं।
ठीक है, अब हमें पता चल गया है कि एम जेड सिर्फ तीसरे स्टेटमेंट में प्रेजेंट है। इसका इंटरप्रिटेशन क्या हो? अगर ये सिर्फ तीसरे स्टेटमेंट में प्रेजेंट है तो जिस किसी भी वर्ड को रिप्रेजेंट कर रहा होगा वो वर्ड भी तो सिर्फ तीसरे में होना चाहिए था, है कि नहीं? तो कौन सा ऐसा वर्ड है जो सिर्फ तीसरे स्टेटमेंट में प्रेजेंट हो, देख लेते हैं। मिलियन तो रिपीट हो चुका, अगर मिलियन को रिपीट करता तो मिलियन जहां जहां पर है वहां वहां पर एमजेड होना चाहिए था, पर है क्या? ठीक है, अब बचा क्या? टेक, इशू, वेरी। इशू भी रिपीट हो गया तो इशू को भी रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। वेरी, वेरी फर्स्ट स्टेटमेंट में नहीं है, वेरी सेकंड स्टेटमेंट में मिला तो वेरी भी नहीं होगा, तो बचा क्या? टेक। तो एमजेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा था? टेक को रिप्रेजेंट कर रहा। Yes Myra, absolutely correct, perfect logic, fantastic. Okay, LG gaming, motivational teacher, Shayari, Diksha, Ritika, Anurag, Janvi, Chirag, बहुत बढ़िया, समझ में आ गया। चाइनीज कोडिंग सिंपल है, आसान है, इजी है ना? चलो इजी है तो आप सॉल्व करो। पीजेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बताओ? सेम प्रोसेस लगानी है, सेम प्रोसेस। अच्छा प्रॉब्लम इसका आंसर है, मुझे लगा अब किसी को प्रॉब्लम है, ठीक है, आंसर प्रॉब्लम है तो दिक्कत नहीं है, ठीक है। पीजेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है देख लेते हैं। सबसे पहले पीजेड कहां पर है ये देखेंगे। पीजेड फर्स्ट स्टेटमेंट में दिखा, पीजेड सेकंड स्टेटमेंट में दिखा, पीजेड थर्ड में नहीं है, फोर्थ में नहीं है। अब एमजेड तो सिर्फ एक स्टेटमेंट में था, जब एमजेड एक स्टेटमेंट में था तब ऐसा वर्ड हमने ढूंढा जो सिर्फ एक स्टेटमेंट में प्रेजेंट हो। अब यहां पर हो क्या रहा है, यहां पर पीजेड ये दो दो स्टेटमेंट में मिल रहा है, इसका मतलब पीजेड को जो भी वर्ड रिप्रेजेंट कर रहा होगा वो दोनों स्टेटमेंट में चाहिए। इन दोनों स्टेटमेंट में कौन से वर्ड्स है? एक तो प्रॉब्लम है, दूसरा मिलियन है। प्रॉब्लम और मिलियन में से कौन सा वर्ड, कंफ्यूजन है कि नहीं है? है। कैसे सॉर्ट आउट करेंगे? देखो सिर्फ इन दोनों पर ध्यान देते रहेंगे तो ये कंफ्यूजन कभी सॉर्ट आउट नहीं होगा कि प्रॉब्लम और मिलियन में से एग्जैक्टली किसको पीजेड रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, बचे हुए स्टेटमेंट की मदद लेनी पड़ेगी। अब बचे हुए स्टेटमेंट में प्रॉब्लम और मिलियन में से कौन सा वर्ड दिखता है? बचे हुए स्टेटमेंट में हमें दिखा मिलियन, तो मिलियन के लिए पीजेड दिख रहा है क्या? नहीं, इसका मतलब मिलियन में पीजेड रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, मिलियन गया तो बचा प्रॉब्लम।
Option number A is absolutely correct answer. ठीक है, हाँ, ये प्यार बेचने फिर से आ गया कोई, तो इसको उड़ा देता हूं मैं, रुको तब तक आप इसको सॉल्व करो, ये सुधरेगा नहीं। फाइंड योर लव हियर है, मतलब इतना ही काम है हमारे पास, है हमारे पास है, मम्मी पापा है और सफिशिएंट है, ठीक है, और किसी को ढूंढने की जरूरत नहीं है हमें। चलो पीपल वेरी का कोड बताओ, किसका कोड चाहिए? पीपल और वेरी का कोड चाहिए। सबसे पहले हम पीपल को भी ढूंढेंगे, वेरी को भी ढूंढेंगे। ओके, तो पीपल का कोड निकाल लेते हैं। पीपल फर्स्ट में नहीं है, चलो पीपल सेकंड में भी नहीं है, पीपल थर्ड में भी नहीं है, पीपल हमें मिला फोर्थ में। पीपल सिर्फ फोर्थ में मिला तो उसको रिप्रेजेंट करने वाला कोड भी सिर्फ फोर्थ में होना चाहिए था। ठीक है, तो कौन सा कोड है जो सिर्फ फोर्थ में प्रेजेंट है, देखना पड़ेगा। W Z P F N F H F, ठीक है, तो एच एफ तो रिपीट हो चुका, ये गया। ठीक है, एन एफ यहां पर रिपीट हो चुका, एन एफ गया। डब्ल्यू जेड और पी एफ में से डब्ल्यू जेड पी एफ यहां पर नहीं, डब्ल्यू जेड पी एफ यहां पर नहीं, डब्ल्यू जेड पी एफ यहां पर नहीं। क्या हम ये कंफर्म कर पाएंगे? आपने आंसर क्या दिया है? समझदार हो गए हो। एक बात बताओ, हमें ये बात तो पता थी ना कि पीपल का कोड, पीपल सिर्फ और सिर्फ लास्ट स्टेटमेंट में है, तो पीपल को जो भी कोड रिप्रेजेंट करेगा वो भी सिर्फ लास्ट स्टेटमेंट में होना चाहिए। जब हमने ढूंढा लास्ट स्टेटमेंट में कौन कौन से कोड है सिर्फ लास्ट स्टेटमेंट में, तो हमें पता चला ये दो कोड है। इसका मतलब पीपल का कोड इन दोनों में से क्या है ये कंफर्म नहीं हो पाएगा, या तो पी डब्ल्यू जेड रिप्रेजेंट करेगा पीपल को, नहीं तो पी एफ रिप्रेजेंट करेगा, दोनों में से कोई एक। ठीक है, चलो वेरी का कोड निकाल लेते हैं। आ, वेरी का कोड, वेरी का कोड, वेरी का कोड, वेरी का कोड। वेरी कहाँ है? वेरी सेकंड स्टेटमेंट में है, वेरी थर्ड स्टेटमेंट में है, फर्स्ट और फोर्थ में वेरी नहीं है। H F P Z K V P F, okay, तो यहां पर K V, H F P Z P V, P V भी है भाई साहब। अब केवी और पीवी में से केवी पीवी यहां पर नहीं है, केवी पीवी यहां पर नहीं है, तो वेरी को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है एग्जैक्टली पता कर सकते हैं क्या? केवी रिप्रेजेंट कर रहा है या पीवी रिप्रेजेंट कर रहा है, बताओ, पता कर सकते हैं क्या?
ठीक है, कर सकते हैं। केवी इधर रिपीट हो चुका है, तो ये वेरी का तो फाइनल हो गया, वेरी का फाइनल हो गया। वेरी का क्या फाइनल हो गया? पीवी। अब जरा ध्यान से देखना, हमें किसका कोड चाहिए था? पीपल वेरी का। तो पीपल को क्या रिप्रेजेंट कर रहा था? या तो डब्ल्यू जेड रिप्रेजेंट कर रहा था, नहीं तो पीएफ रिप्रेजेंट करता। ठीक, अब इन दोनों में से किसी एक कोड के साथ हमें क्या चाहिए था? पीवी चाहिए था। अब ध्यान से सुनना, अब यहां पर एक्चुअल खेल है, अब यहां पर एक्चुअल खेल है। और रीजनिंग में, या फिर मैं ये कहूं banking एग्जामिनेशन में, banking एग्जामिनेशन को क्लियर करने को लेकर जितने भी लोग सीरियस है ना, एक आदत पे काम करना, कॉम्प्रिहेंशन पे। दी हुई इंफॉर्मेशन आपको जितनी जल्दी और जितने अच्छे से समझ में आ जाती है, उतने जल्दी banking एग्जामिनेशंस क्लियर हो जाते हैं। एक चीज अगर कोई मुझसे पूछेगा कि बैंक एग्जामिनेशन क्लियर करने के लिए वो एक चीज बताओ जो मुझे बहुत काम आएगी, तो वो है कॉम्प्रिहेंशन। क्योंकि banking एग्जामिनेशन में सारा का सारा खेल इसी का। पढ़ सब लोग लेते हैं, सिलेबस कम है तो पढ़ सब लोग लेते हैं, सबको पता है कि हर एक टॉपिक में क्या करना है, बट एग्जामिनेशन में वही सिलेबस पर क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे जाए। तो जब क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछा जाएगा तब क्या चीज हमें काम करेगी, कौन सी चीज मदद करेगी? कॉम्प्रिहेंशन। ठीक है, तो अब जरा ध्यान देना, कॉम्प्रिहेंशन, लैंग्वेज का कॉम्प्रिहेंशन क्या कहता है इस क्वेश्चन को, जब कभी भी चीजें कंफर्म नहीं हो रही हो, ठीक है, जब कभी भी चीजें कंफर्म नहीं हो रही हो, एक चीज पर आपको ध्यान देना है, क्वेश्चन की लैंग्वेज पर। क्वेश्चन की लैंग्वेज में आपको डेफिनेट कोड पूछा जा रहा है या क्वेश्चन की लैंग्वेज में आपको पॉसिबल कोड पूछा जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पे गड़बड़ हो सकती है और होती है। आ, बताता हूं मैं, ये भी बताता हूं, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर कंफ्यूजन है, तो कंफ्यूजन में हम क्वेश्चन की लैंग्वेज पर ध्यान देंगे, डेफिनेट सेंस में पूछा जा रहा है, पॉसिबल सेंस में। Which of the following is, जहां पर ये इज आया इसका मतलब क्लियर हो गया कि हमें कोड कैसा चाहिए था, हमें डेफिनेट कोड चाहिए था, हमें डेफिनेट कोड चाहिए था, इसका मतलब कंफ्यूजन नहीं, ठीक। डेफिनेट कोड चाहिए था, इस वजह से हमारा आंसर क्या आ जाएगा, can not be determined. Definite चाहिए था, इस वजह से हमारा आंसर आ जाएगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड। अगर, अगर एग्जामिनर खेलता, पेपर सेट करने वाला इधर खेलता और इस द की जगह कुड, कुड भी लिखता, ठीक है, इस क्वेश्चन में डेफिनेट की जगह पॉसिबल कोड पूछा जाता, ठीक है, which of the following could be the code for people vary, तब हम क्या करते हैं, पीवी के साथ इन दोनों में से कोई एक कोड भी चल जाता, ठीक है, पीवी के साथ डब्ल्यू जेड और पीएफ में से कुछ भी चल जाता, ओके, तो पीवी के साथ वैसे कुछ था ही नहीं ऑप्शन में, ठीक है, चलो तो हम पॉसिबल कोड के लिए जा सकते थे। मान लीजिए इसमें मैं एक ऑप्शन चेंज कर देता हूं, ये ऑप्शन चेंज कर देता हूं, ठीक है, इसमें एक ऑप्शन चेंज करके मैंने क्या कर दिया, डब्ल्यू जेड पी वी कर दिया, डब्ल्यू जेड पी वी कर दिया, ओके। तो अब जब हमें इज द कोड पूछा हुआ था, ऑप्शंस ऐसे ही है, ऑप्शंस ऐसे ही है, जब हमें कंफर्म कोड पूछा था आंसर कैन नॉट बी डिटरमाइन ही होगा, पर जब कुड बी यानी पॉसिबल कोड पूछा जा रहा है तो पॉसिबिलिटी वाले केस में जब क्वेश्चन कुड बी से बना हो तब हम आंसर ये वाला टिक कर सकते थे, तब हम आंसर ये वाला टिक कर सकते थे। क्लियर है सबको? डिस्कशन क्लियर है? आइदर टू और फोर को किसने कमेंट किया था? अरे डिलीट कर दिया फट से कमेंट करके। क्लियर है? अब एक चीज यहां तक क्लियर है तो मैं थोड़ा सा और वेरिएशन आपको बता दूं कि इसमें क्या वेरिएशन होता है। हम्म, ठीक है। अब क्वेश्चन को क्या रखते हैं, क्वेश्चन को डेफिनेट रखते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है, डेफिनेट है। क्वेश्चन क्या है, डेफिनेट है। अब डेफिनेट वाले एंगल से सोचते हैं, रुको इनका कलर चेंज कर लेता हूं ताकि जब ये नोट्स आपके पास आए आपको जरा डिस्कशन समझने में आसानी हो। अब डेफिनेट क्वेश्चन कंसिडर कर लेते हैं। मैं एक और ऑप्शन चेंज कर देता हूं, पीएफपीवी कर देता हूं, इसको हटा देता हूं और क्या कर देता हूं, पीएफपीवी कर देता हूं, पीएफपीवी कर देता हूं। अब आंसर क्या करेंगे बताओ? क्वेश्चन डेफिनेट सेंस में है, which of the following is the code for people vary, definite sense में कोड पूछा है, ऑप्शंस ये रहे आपके सामने, आंसर क्या कर, आइदर वन और थ्री पर ऑप्शन में नहीं है, आइदर वन और थ्री ऑप्शन में नहीं है, फिर क्या करोगे? नहीं, आपका आंसर सही है पर वो ऑप्शन में नहीं दिखा ना। हमें टिक करते वक्त या तो ए पर टिक करना है, बी पे करना है, सी पे करना है, डी पे करना है, नहीं तो ई पे करना है। हम किस पे टिक करेंगे? कैन नॉट बी डिटरमाइंड पे टिक करेंगे। किस पे टिक करेंगे? कैन नॉट बी डिटरमाइंड पे टिक करेंगे, है ना। तो अब समझ में आ गया, ठीक। अब क्या करते हैं, अब ऑप्शंस को ऐसे ही रखते हैं, अब ऑप्शंस को ऐसे ही रखते हैं, क्वेश्चन को पॉसिबिलिटी वाले एंगल में कंसिडर करते हैं। अब क्या आंसर होगा? ऑप्शंस ऐसे ही है, क्वेश्चन पॉसिबिलिटी वाले एंगल में है, तो क्या होगा बताओ?
ये सारी चीजों में एग्जामिनर खेलता है, ठीक है। तो ये पिछले सात आठ मिनट का डिस्कशन आपको क्रिस्टल क्लियर होगा ना, इन चीजों में जिंदगी में कभी नहीं फंसो, ठीक है। क्वेश्चन अगर पॉसिबिलिटी वाले एंगल में है तभी भी आंसर can not be determine ही रहेगा। आइदर वन और थ्री हमारे पास ऑप्शन में नहीं है। आइदर वन और थ्री आंसर एकदम परफेक्ट है, परफेक्ट है पर ऑप्शन में नहीं है ना, परफेक्ट है पर ऑप्शन में नहीं है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, अब मैं इस ऑप्शन को भूल जाता हूं, ठीक है, इस ऑप्शन को मैं भूल जाता हूं और क्वेश्चन को पॉसिबिलिटी वाले एंगल में ही रखता हूं, ठीक है। ये ऑप्शन आपके सामने ये है, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा ऑप्शन, क्वेश्चन आपका पॉसिबिलिटी वाले एंगल में है। अब क्या आंसर होगा बताओ? परफेक्ट। ये ऑप्शंस अगर आपके सामने है और क्वेश्चन पॉसिबिलिटी वाले एंगल में हो तब हम आंसर ए कर सकते हैं ना, ये थोड़ी देर पहले ही बताया था, ठीक है। अब क्यों ए कर सकते हैं? क्योंकि अब हमारे पास कंफ्यूजन नहीं है ना, ऑप्शन में कंफ्यूजन नहीं है। जब हमें ये दिया था पी एफ पी वी यहां पर, ठीक है, जब हमें यहां पर पी एफ और पी वी दिया था तब कंफ्यूजन हो रहा था, ठीक है। तो यहां तक बात समझ में आ गई है। थोड़ा सा और आगे चले, इसमें और क्या क्या वेरिएशंस होते हैं देखें, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, मैं इस ऑप्शन को हटा देता हूं, मैं इस ऑप्शन को हटा रहा हूं और यहां पर एक आंसर डाल रहा हूं नन ऑफ दीज, ठीक है। यहां पर क्या डाला मैंने, नन ऑफ दीज। अब आंसर क्या होगा बताओ? क्वेश्चन डेफिनेट एंगल में है, क्वेश्चन डेफिनेट एंगल में है, आंसर क्या होगा? ये होगा, ये होगा, ये होगा, नन ऑफ दिस होगा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड होगा। अभी भी बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अभी भी आंसर ऑप्शन ई ही होगा। अभी भी आंसर क्या होगा? ऑप्शन ई होगा। अब इतने सारे ऑप्शंस हटा दिए हमने, इतने सारे ऑप्शंस हटा दिए हैं, तो बचा हुआ ये ऑप्शन भी हटा देते हैं, ठीक है। इधर अब मैं एक ऑप्शन ऐड करता हूं, आइदर वन और थ्री, आइदर वन और थ्री, आइदर ए और सी। अब क्या होगा आंसर? ठीक है, अब आपके पास पहला ऑप्शन, दूसरा आइदर और, तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन नन ऑफ दिस, पांचवा ऑप्शन कैन नॉट बी डिटरमाइंड। इन सब में ज्यादा सही आंसर क्या होगा? ज्यादा सही आंसर आइदर और का होगा, तब आंसर आइदर और।
ठीक है, ये कहानी कब है? ये कहानी तब है जब हमें कोड्स कंफर्म नहीं हो रहे हो। जब कोड्स कंफर्म नहीं हो रहे हो तब हमें क्या करना है, क्वेश्चन की लैंग्वेज पर ध्यान देना है, वो डेफिनेट सेंस में क्वेश्चन पूछ रहा है, पॉसिबल सेंस में क्वेश्चन पूछ रहा है, और ऑप्शन पर ध्यान देना। इंटरेस्टिंग है, इंटरेस्टिंग है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। इंटरेस्टिंग है तो, और अभी तक सारी चीजें एकदम चकाचक क्लियर है, तो एक बार वाई टाइप करो सब लोग। अगर पॉसिबिलिटी में हो और आइदर और ना हो तो नॉट लगाएँगे, पॉसिबिलिटी कैन नॉट बी डिटरमाइंड लगाएँगे। कौन? मानिया जी, कैन नॉट बी डिटरमाइंड लगाएँगे ना, तब डिटरमाइन नहीं कर पा रहे हैं, ठीक। नन ऑफ दीज का मतलब कोड हमें पता है पर वो ऑप्शन में नहीं है, तब जाके नन ऑफ दीज लगे। ओके, चलो अगला क्वेश्चन सॉल्व करो। Started was people. Babita ji good morning. ठीक है, यस जी, आया, सारे के सारे टाइप्स कराऊँगा ना मैं। यस अवंतिका जी बिल्कुल सही कहा, कॉम्प्रिहेंशन सही से रहा तो आंसर ज्यादा सही आता है। यस निकिता जी, गोल को छोड़ना नहीं कभी। स्टार्टेड वॉज पीपल, ठीक है, हमारे पास क्या स्टेटमेंट है? स्टार्टेड वॉज पीपल। अब इसमें से पीपल का कोड शायद हमारे पास पहले से है, ठीक है, पीपल का कोड हमारे पास शायद पहले से है, और वो क्या है? डब्ल्यू जेड पी एफ। किधर है पीपल? पीपल को कौन रिप्रेजेंट कर सकता है? पीपल को डब्ल्यू जेड और पी एफ में से कोई भी रिप्रेजेंट कर सकता है, ठीक है। क्वेश्चन कैसा पूछा जा रहा है? मे बी, यानी पॉसिबिलिटी वाले एंगल में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। कोड कंफर्म नहीं हो रहे थे और क्वेश्चन पॉसिबिलिटी वाले एंगल में पूछा जा रहा था, इसका मतलब चल सकता है, आगे चल सकता है। चलो ठीक है, स्टार्टेड का कोड निकाल ले। स्टार्टेड फर्स्ट स्टेटमेंट में नहीं है, स्टार्टेड सेकंड में नहीं है, थर्ड में नहीं है, फोर्थ में स्टार्टेड मिलता है।
ठीक है, तो स्टार्टेड हमें सिर्फ फोर्थ में मिला, तो उसको रिप्रेजेंट करने वाला वर्ड भी कोड सिर्फ फोर्थ में होना चाहिए था। ये डब्ल्यू जेड और पी एफ, डब्ल्यू जेड और पी एफ ही तो है, तो स्टार्टेड को डब्ल्यू जेड पी एफ, इसका मतलब स्टार्टेड और पीपल, स्टार्टेड और पीपल, इन दोनों वर्ड्स को ये दो कोड्स रिप्रेजेंट कर देंगे, बात खत्म। ठीक है, ओके। अब बचा क्या, वॉज बचा। वॉज फर्स्ट स्टेटमेंट में नहीं, सेकंड में नहीं, थर्ड में नहीं, अ ये क्या बला है, एग्जामिनर ने टाइपिंग में टाइपिंग एरर कर दिया क्या? वॉज दी हुई इंफॉर्मेशन में प्रेजेंट ही नहीं है, फिर यहां कहां से आ गया? ठीक है, तो वॉज एक नया वर्ड हमें मिला है। ठीक है, तो एक बात हमेशा याद रखना, क्लियर नहीं दिख रहा है पूजा जी, रिजोल्यूशन एडजस्ट करिए। ठीक है, हाँ, तो जब कभी भी नया वर्ड हमें मिल रहा हो तब हमें एक चीज का ध्यान रखना है, उस नए वर्ड के लिए जो कोड मिलेगा वो नया कोड होगा। ठीक है, और वो नया कोड सिर्फ पॉसिबल सेंस में हम डिस्कवर कर सकते हैं, डेफिनेट सेंस में वो नया कोड पता नहीं कर सकते, है ना। यस, वर्ड नया तो कोड भी नया। अब हमें इतना तो पता है कि हमारे आंसर में डब्ल्यू जेड पी एफ होना चाहिए था, इसमें डब्ल्यू जेड नहीं था, option A cancel. W Z है, पी एफ नहीं था, ये कैंसिल। डब्ल्यू जेड पी एफ कुछ भी नहीं है, डब्ल्यू जेड है, पी एफ है, आंसर हो सकता है, या फिर ऑप्शन ई आंसर हो सकता है। डब्ल्यू जेड पी एफ के साथ एक्स्ट्रा कोड क्या आया, के जेड। क्या के जेड दी हुई इंफॉर्मेशन में प्रेजेंट है? के जेड इधर नहीं है, के जेड इधर नहीं है, के जेड इधर भी नहीं है, के जेड इधर भी नहीं है, यानी के जेड एक नया कोड है जो रिप्रेजेंट कर सकता था, इसीलिए आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, <coughs> ऑप्शन डी समझ में आ गया सबको। अब मैं क्या करता हूं, यहां तक सबको चीजें समझ में आ गई है तो एक बार वाई टाइप करो। अब एग्जामिनर थोड़ा सा खेलेगा, उसका मूड बन गया है खेलने का, तो वो क्या करेगा, खेलेगा। कैसे खेलेगा, इस मेबी को हटा देगा। ठीक है, वो क्या करेगा, इस मेबी को हटा देगा। अब मेबी को हटाकर उसने यहां पर लिख दिया is, what is the code for started was people in the given code line. तो आंसर क्या, अब किसी का गलत नहीं होना चाहिए। परफेक्ट, फैंटास्टिक। डेफिनेट है तो हम वॉज का कोड डेफिनेट नहीं बता सकते, वॉज का नया कोड पॉसिबिलिटी वाले एंगल में बता सकते हैं, डेफिनेट एंगल में नहीं बता सकते। इसका मतलब जब इज यानी डेफिनेट सेंस में क्वेश्चन पूछा जाएगा तब हमारा आंसर नन ऑफ दिस आएगा। बहुत बढ़िया, शानदार। ठीक है, चलो यहां तक सारी चीजें क्लियर है। तो एक और पैटर्न का क्वेश्चन आप लोगों के सामने, इसको भी सॉल्व करो।
Option C. <coughs> Okay चलो तो अब हमें क्या दिया है, व्हाट सीरियसली स्टार्टेड का कुछ कोड दिया है। Which of the following may be the code for what people very का कोड चाहिए, ठीक है, व्हाट पीपल वेरी का कोड चाहिए। अब हमें, हमारे पास पीपल का भी कोड है, वेरी का भी कोड है। वेरी का कोड हम लोगों ने ऑलरेडी निकाल लिया है। ओके, तो वेरी का कोड किधर तो निकाला है हमने, इधर निकाला है क्या? नहीं। इधर निकाला है क्या वेरी का कोड? नहीं। इधर, ठीक है, वेरी का कोड कहाँ निकाला हमने? वेरी का कोड हम लोगों ने निकाला है कि वेरी का कोड क्या है, पीवी है। ओके, तो हमारे पास वेरी का कोड ऑलरेडी है पीवी। पीपल का कोड हमारे पास ऑलरेडी था, डब्ल्यू जेड पी एफ में से कुछ भी रिप्रेजेंट कर सकता था, डब्ल्यू जेड पी एफ में से कुछ भी रिप्रेजेंट कर सकता था। अब व्हाट का कोड चाहिए था, व्हाट का कोड कहां से मिलेगा हमें? यहां से मिलेगा, ठीक है। अब कितने अच्छे से ये कोड हम ढूंढते हैं मैटर करता है। सीरियसली स्टार्टेड, स्टार्टेड दी हुई इंफॉर्मेशन में प्रेजेंट है, सीरियसली दी हुई इंफॉर्मेशन में प्रेजेंट है। हमें इन दोनों के एग्जैक्ट कोड से कोई लेना देना नहीं है। हाँ हमारे पास पहले से है बट नहीं होता तब भी कोई लेना देना नहीं था, क्योंकि व्हाट ये ऐसा वर्ड था जो इस इंफॉर्मेशन में प्रेजेंट नहीं था। व्हाट ये वर्ड इस इंफॉर्मेशन में प्रेजेंट नहीं है, इसका मतलब व्हाट का कोड भी नहीं होना चाहिए था। इसका मतलब इन तीनों में से ऐसे कोड्स अगर हम यहां से हटा दे जो यहां पे दिख रहे हैं, इन तीनों में से वो दो कोड्स जो इस इंफॉर्मेशन में प्रेजेंट है उनको हटा देंगे, व्हाट का कोड आसानी से मिल जाएगा। W V H F W Z, W Z दिखा, एच एफ दिखा, बचा क्या? डब्ल्यू वी। तो व्हाट का कोड क्या बचा? डब्ल्यू वी। हमारा आंसर क्या होगा? डब्ल्यू वी, इन दोनों में से कोई एक code PV, W V PV आ गया है, इधर इन दोनों में से कोई एक कोड नहीं था, गया। डब्ल्यू वी नहीं है, गया। डब्ल्यू वी आ चुका है, पीवी आ चुका है, पीएफ आ चुका है। Option C is absolutely correct answer.
ठीक है, ओके। चाइनीज कोडिंग सारी की सारी क्लियर हो गई, A to Z Chinese coding clear हो गई है तो एक बार वाई टाइप करिए सभी लोग। अभी थोड़े से अच्छे पैटर्न पे चलेंगे, पर उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस। <clears throat> यहां पर अब क्या होता है ना, एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करने के बहुत सारे मेथड होते हैं। कुछ मेथड्स ऐसे होते हैं जो समझने के लिए और प्रैक्टिस करने के लिए आसान लगता है, ठीक है, बट कहीं ना कहीं वो मेथड्स टाइम कंज्यूम करते हैं। पर कुछ मेथड्स ऐसे होते हैं लगने के लिए शुरुआत में लगता है कि यार ये मेथड तो बहुत टाइम कंज्यूम करेंगे, समझने में भी जल्दी नहीं आ रहे हैं, पर वो मेथड्स एग्जामिनेशन में टाइम बचा। तो इतना तो आप लोग समझदार हो ना कि हमें कौन से मेथड पे काम करना चाहिए। वो मेथड जो अभी के लिए समझने में आसान लग रहा है पर एग्जामिनेशन में टाइम कंज्यूम करेगा, उस मेथड पे काम करना है। या फिर अभी जो मेथड समझने के लिए परेशानी होगी, प्रैक्टिस ज्यादा करनी पड़ेगी, रिवीजन ज्यादा करनी पड़ेगी, पर वो मेथड एग्जाम में टाइम बचाए, है ना। मेरे हिसाब से ये सेकंड वाले तरीके से काम होना चाहिए। अब चाइनीज कोडिंग में क्या होता है, चाइनीज कोडिंग में कुछ लोग क्या करते हैं, पहले ही सारे कोड्स निकाल लेते हैं। मैं भी शुरू शुरू में यही किया करता, ठीक है। अब जैसा ये शुरुआत शुरू में हमें पता चलता है वैसे ही करते हैं। तो मैं क्या करता था, हर एक वर्ड का कोड पहले ही निकाल लिया, मेरे पास सारे कोड है, ठीक है। बट जब मैं आगे चलता गया ना तो एक चीज मैंने रियलाइज की, इसके ऊपर तीन से पांच क्वेश्चन पूछे जाते, ठीक है। और प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में, मेंस में कर रहे हो कोई बात नहीं है, मेंस में करो कोई फर्क नहीं है, ठीक है, बट प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में इन सारे वर्ड्स के कोड्स की जरूरत हमें नहीं पड़ती है। अब इसके ऊपर अगर दो ही सवाल पूछे तो फिर सारे के सारे कोड्स की जरूरत ही नहीं है, है ना। तो सारे कोड्स पहले ही निकालने के चक्कर में बिल्कुल पढ़ना नहीं, क्योंकि प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में हो सकता है इसके ऊपर एक ही क्वेश्चन आ जाए, हो सकता है इसके ऊपर पांच क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। तो सॉल्व करने का अप्रोच क्या होना चाहिए, सॉल्व करने का अप्रोच मैं आपको बताता हूं। जैसे चाइनीज कोडिंग का पहला क्वेश्चन हमें देखा, कुछ नहीं करना है आपको, ये स्टेटमेंट भी पढ़ने नहीं है, आपको पहले सीधा क्वेश्चन पढ़ना है। जैसे ही चाइनीज कोडिंग आपके सामने आती है, सीधा क्वेश्चन पढ़ना है और क्या आपको चाहिए ये देखना है। एमजेड का वर्ड चाहिए था, फिर क्वेश्चन में जाकर एमजेड देखो और एमजेड का कोड ढूंढो। एमजेड का कोड निकालते निकालते जितने भी कोड्स आपको पता चलते हैं सारे के सारे अपने रफ शीट पर लिख लो।
जो पता चल जाए उसको छोड़ना नहीं, वो हमारे पास होना चाहिए, ठीक है। तो एमजेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है हमें पता चला, और साथ ही साथ में एमजेड के साथ अगर कुछ एक्स्ट्रा कोड पता चलते हैं तो वो हमने रफ शीट पे लिख लिए, ठीक। ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगले क्वेश्चन पर चले, हमें पीजेड चाहिए था तो पीजेड हमने कोड निकाला, ठीक है। तो पीजेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है पता चल गया, रफ शीट पे लिख लेंगे। और इस प्रोसेस में any chance by any chance अगर हमें बाकी के कुछ कोड्स पता चल जाते हैं तो वो भी हम रफ शीट पे लिख लेंगे, ठीक है। ऐसे करते करते हमें आगे बढ़ना है, जो पता चल रहा है वो रफ शीट पे नोट डाउन करना, ठीक है। ओके, अब पूजा जी नंबर सीरीज क्वांट में आता है, रीजनिंग में नंबर सीरीज नहीं आता। ओके, अब क्या करेंगे, ये जो है ना आ, जरा प्रैक्टिस करते हैं एक सेट पर और फिर एक अच्छे लेवल का प्यारा सा क्वेश्चन डिस्कस करें। सब लोग जल्दी से बताओ ईजेड किसको रिप्रेजेंट करें। और शायद पूजा जी सुमित सर ने नंबर सीरीज की क्लासेस ले चुके ले चुके हैं सुमित। ईजेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इससे <coughs> निकालने के लिए सबसे पहले ईजेड को पकड़ते हैं। ईजेड फर्स्ट में नहीं दिखा, ईजेड सेकंड में दिखा, थर्ड में नहीं दिखा, फोर्थ में नहीं दिखा। ईजेड सिर्फ सेकंड में है तो उसको रिप्रेजेंट करने वाला कोड भी सिर्फ सेकंड में चाहिए होगा, ठीक, वर्ड सेकंड में चाहिए होगा। If you below to donate, बाप रे डोनेट रिपीट हो चुका, ईजेड नहीं था ना और कहीं नहीं था, चलो डोनेट रिपीट हो चुका। You below if, if repeat हो चुका, ठीक है, बिलो टू, टू रिपीट हो चुका, अब बिलो यहां पर रिपीट हो चुका, बचा क्या यू, ऑप्शन ए, खत्म, ठीक है। मेरा ध्यान है कमेंट पर, कौन कमेंट डिस्टर्बेंस के लिए डाल रहा है। पीडीएफ कैसे डाउनलोड करेंगे प्रैक्टिस के लिए? निकिता जी पीडीएफ सेशन की पीडीएफ आपको pw के ऐप पर मिलती है। pw का ऐप डाउनलोड करना, banking गोल चूज करना, उसमें गोल बैच दिखेगी, गोल बैच ज्वाइन करना। फ्री ऑफ कॉस्ट बैच है, जीरो रुपीज पे करने, एक रुपया भी नहीं देना, ठीक है। तो उस बैच को ज्वाइन करेंगे तो वहां पर आप लेक्चर में जाएंगे, लेक्चर के बाजू में पीडीएफ वाला सेक्शन है, हर एक लेक्चर का वीडियो और पीडीएफ दोनों वहां पर।
ठीक है, अब हमें यू एनी का कोड चाहिए। ओके, तो यू एनी, <clears throat> यू का कोड हमने पहले ही निकाल लिया। देखो जो कोड हमें पता चल गया है उसको रफ शीट पे लिख लिया, तो यू का कोड हमारे पास रफ शीट पर ऑलरेडी प्रेजेंट है और वो कोड क्या है, ई जेड। तो ई जेड यू को रिप्रेजेंट कर रहा है, हमें पता है, हमें सिर्फ एनी का कोड निकालना है। एनी फर्स्ट में नहीं है, सेकंड में नहीं है, एनी मिलता है थर्ड स्टेटमेंट में, फोर्थ में नहीं है, है ना, एनी फोर्थ स्टेटमेंट में नहीं, तो एनी का कोड सिर्फ थर्ड में होना चाहिए था। चलो देखते हैं, गो P V K S I M, okay, तो गो रिपीट हो चुका, P V K S I M, K S repeat हो चुका। अब यहां पर पी वी और I am में से पी वी रिपीट हो चुका, बचा क्या, I am. एनी को क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, आई। ओके, तो यहां पर E Z I M, option B is absolutely correct answer. ठीक है, चलो एक क्वेश्चन यू एनी तो हमने सॉल्व कर लिया। बिलो डोनेट यूजिंग का कोड चाहिए, बिलो डोनेट यूजिंग का कोड चाहिए, जल्दी से बता दीजिए। फिर एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और फिर मैं आपको कुछ एक राज बताऊंगा, राज की बात बताऊंगा, बताऊंगा। बिलो डोनेट यूजिंग, बिलो कहाँ है? अब अभी पहले डोनेट मिला है तो डोनेट का ही निकाल लेते हैं। ठीक है, डोनेट पहले में मिला, दूसरे में मिला, तीसरे में मिला। ठीक है, तो इन सब में डोनेट एक ही वर्ड कॉमन था तो कोड भी एक ही कॉमन होगा। Y T K S H F N W. ठीक है, तो कौन सा कोड कॉमन दिख रहा है? Y T K S H F N W, K S K S K S, ये कोड कॉमन दिख रहा है। तो डोनेट का कोड तो हमें मिल गया के एस, बिलो का कोड चाहिए, चलो बिलो का कोड निकाल लेते हैं। ठीक है, बिलो कहां पर दिख रहा है हमें? Below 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 first में नहीं दिखा, बिलो सेकंड में दिखा, ठीक है, बिलो हमें थर्ड स्टेटमेंट में, ठीक है, बिलो फोर्थ में दिखा क्या? नहीं, बिलो सेकंड और थर्ड दोनों स्टेटमेंट में है, उसका कोड भी दोनों स्टेटमेंट में होना चाहिए था। If you below to donate, ये तो डोनेट का कोड छोड़ देंगे। ठीक है, तो अब इन दोनों में कौन सा कोड कॉमन है? ई जेड नहीं है, एच एफ नहीं है, पी वी बचा।
ठीक है, तो यहाँ पर क्या बचा हमारे पास, पीवी बचा। तो ये बात तो कंफर्म हो गई कि बिलो का कोड हमें मिल गया पीवी। अब बचा यूजिंग। यूजिंग कहाँ पर है? यूजिंग हमें दिख रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट में, ठीक है। यूजिंग सेकंड में नहीं दिखा, थर्ड में नहीं दिखा, यूजिंग हमें दिखा फोर्थ स्टेटमेंट में। ओके, तो यूजिंग फर्स्ट एंड फोर्थ दोनों स्टेटमेंट में है। कौन से वर्ड कॉमन है इसमें यह भी देखना पड़ेगा। Donate to PayPal using, receive article if using, सिर्फ एक ही वर्ड कॉमन है यूजिंग, तो कोड भी एक ही कॉमन होना चाहिए था। कौन सा कोड था वो? वाई टी। ठीक है, अब यहाँ से क्या सीखा हमने? आंसर तो निकाल लोगे आप, मुझे पता है, P V K S Y T, P V K S Y T, option C is absolutely correct answer. सीखा क्या ज्यादा इंपॉर्टेंट? चाइनीज कोडिंग इजी है, एग्री करते हो नहीं करते हो बताओ? चाइनीज कोडिंग इजी है, बट चाइनीज कोडिंग के क्वेश्चंस ट्रिकी बनाए जा सकते हैं, बट चाइनीज कोडिंग के क्वेश्चन लेंदी बनाए जा सकते हैं। ठीक है, तो चाइनीज कोडिंग खत्म, चाइनीज कोडिंग खत्म। चाइनीज कोडिंग इजी है ना, मैं यहाँ पर तीन वर्ड के जगह सात वर्ड दे देता, टाइम और ज्यादा लगता है ना। तो चाइनीज कोडिंग है इजी, बट इसको ट्रिकी बनाया जा सकता है। कैसे ट्रिकी बनाया जा सकता है? हमने देखा, किधर देखा, ये लैंग्वेज का सारा खेल, ऑप्शन का सारा खेल, ट्रिकी बनाया जा सकता है। जहाँ पे चाइनीज कोडिंग ट्रिकी बन रही है वहाँ पे कंसंट्रेशन अच्छा रखना है, और जहाँ पर चाइनीज कोडिंग लेंदी बन रही है वहाँ पे पेशेंस अच्छा रखना है, है ना। तो इजी के लिए तो कुछ करना नहीं है। जहाँ पे चाइनीज कोडिंग ट्रिकी बन रही है वहाँ पे कंसंट्रेशन अच्छा होना चाहिए, जहाँ पे चाइनीज कोडिंग लेंदी हो रही है वहाँ पर पेशेंस अच्छा होना चाहिए। पेशेंस का स्पेलिंग जो भी है, ठीक है। मेंस लेवल बेसिक, अ, श्रवण अभी डिस्कस करेंगे। चाइनीज कोडिंग सबको क्लियर है? चाइनीज कोडिंग अगर क्लियर है तो सब लोग एक क्वेश्चन का आंसर करेंगे अब, ठीक है। ये वाला मजा आएगा सॉल्व करके। New word read simpler is written as hash D dollar R at the rate W hash D. PV के साथ एएसबी है, उसे क्यों नहीं लिया? अच्छा निकिता जी, पहले ये क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, फिर आपके डाउट पर चलते हैं। निकिता जी पढ़ लिया है मैंने आपका डाउट, ये क्वेश्चन का डिस्कशन होने दीजिए, फिर डाउट आपके चलेंगे।
हाँ हाँ यस यस यस, पढ़ लिया निकिता जी क्वेश्चन, आपका डाउट पढ़। क्या बात है, क्या बात है। कुछ लोग तो कह रहे हैं कैन नॉट बी डिटरमाइंड, है ना। डिस्कस इस इंफॉर्मेशन में है ही नहीं, इस इंफॉर्मेशन में डिस्कस है ही नहीं, तो कैन नॉट बी डिटरमाइंड है हमारा आंसर। चलो आगे, इजी था, इतना इतना इजी था ये क्वेश्चन, है ना। ऐसा नहीं है, ये मेंस का क्वेश्चन है, ठीक है, ये मेंस का एकदम बेसिक क्वेश्चन है, मेंस में हमें इससे अच्छे क्वेश्चन, ठीक है। तो ध्यान से समझो, होता क्या है ना, <clears throat> मुझे अच्छे से याद है 2018, अठारह, अठारह, यस, 2018, 17 या 18 का पेपर था, उस टाइम पे ये ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिले थे। तो बहुत सारे लोगों ने यही क्रांतिकारी काम किया था, क्योंकि अभी यहाँ पर हमने बहुत सारा एफर्ट डाल के ये देखा था कि अगर वर्ड दी हुई इंफॉर्मेशन में प्रेजेंट नहीं है तो फिर उसका कोड हम निकाल नहीं सकते। क्वेश्चन डेफिनेट सेंस में कर दो, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, है ना। पर ये ऐसा नहीं है, इधर लॉजिक कुछ अलग है। क्या लॉजिक है देखिए, <clears throat> रिप्रेजेंट कैसे किया जा रहा है। हर एक वो कोड में आपको क्या दिख रहा है, हर एक कोड में आपको एक सिंबल दिख रहा है, एक लेटर दिख रहा है, यानी हर एक कोड में दो पैरामीटर्स है। हर एक कोड में दो पैरामीटर्स है। पहला पैरामीटर क्या है? पहला पैरामीटर सिंबल है, दूसरा पैरामीटर क्या है? दूसरा पैरामीटर लेटर है। अब ये सिंबल किस लॉजिक से आया, लेटर किस लॉजिक से आया, ये देखना इंपॉर्टेंट है। देखो इधर W आखिरी लेटर है, D आखिरी लेटर है, D आखिरी लेटर है, R आखिरी लेटर है। लेटर्स कौन कौन से है? D है, R है, W है, D है। यानी हर एक वर्ड का जो आखिरी लेटर है वही आखिरी लेटर कोड में दिख रहा है। देखो इधर आखिरी लेटर U है, N, T, E, देखो U, N, T, E, हर वर्ड का आखिरी लेटर। तो लेटर का लॉजिक तो हमें मिल गया, last letter of the word. Letter का लॉजिक क्या है? Last letter of the word is considered into the letter, है ना। ये लॉजिक तो हमें मिल गया। ये मेंस में आता है मान्या जी, मेंस में ऐसे ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। इसीलिए तैयारी जब भी कर रहे हैं ऐसी ही तैयारी रखना कि वो तैयारी आपको सारे स्टेजेस से क्लियर करा सके। ये फिर से आ गया, रुको, ये पता नहीं हमें बार बार डिस्टर्ब करने क्यों आते, फिर से उड़ा दिया। कितनी बेइज्जती कराएगा खुद की, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। फिर से आके ये चित्र विचित्र कमेंट कर रहा है, मैं फिर से भी इसको ब्लॉक कर रहा हूँ, हमारी टीम ब्लॉक कर रही है। अरे थोड़ी तो खुददारी रखो, है ना, हम नहीं डिस्टर्ब होंगे आपके ये ऐसे चित्र विचित्र कमेंटों से, ठीक है। चलो ये तो मिल गया है ना, अब हमें सिंबल पे ध्यान देना है। चलो सिंबल पर ध्यान देते हैं। अब सिंबल कैसे सिंबल का ध्यान देंगे? तो सिंबल जो कॉमन है ना उसको पहले पकड़ो। सिंबल का लॉजिक नहीं मिल रहा कोई दिक्कत नहीं है, जो कॉमन सिंबल है पकड़ो, हैश और हैश, ठीक है। हैश डी हैश डी, ये दोनों कोड उन वर्ड्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिनके आखिरी में डी हो। हैश डी हैश डी, ये दोनों कोड्स उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिनके आखिरी में डी हो, यानी वर्ड और रीड। वर्ड के लिए भी हैश आया, रीड के लिए भी हैश आया। इसका क्या मतलब हुआ? इन दोनों में कोई एक कॉमन चीज है जिसको हैश रिप्रेजेंट करता है, है कि नहीं? इन दोनों वर्ड्स में कोई एक कॉमन चीज है जिसको हैश रिप्रेजेंट करता है। वो कॉमन चीज है क्या? वो कॉमन चीज है क्या? ठीक है, यस, कोई अगर डिस्टर्ब कर रहा है तो ब्लॉक कर दूंगा मैं, आप इधर ध्यान दीजिए, आप इस पूरा ध्यान इस पर दीजिए। तो इन दोनों में कॉमन चीज हमें दिख रही है नंबर ऑफ लेटर्स, चार लेटर्स इसमें है, चार लेटर्स इसमें है। क्या symbol confirm number of letters को रिप्रेजेंट करता है? देखना पड़ेगा, तो कोई और सिंबल की मदद लेंगे। डॉलर देखते हैं, डॉलर यहां पर है, डॉलर यहां पर है। डॉलर आर किसको रिप्रेजेंट करेगा? डॉलर आर सिंपलर को रिप्रेजेंट करेगा, डॉलर ई एग्जाम्पल को रिप्रेजेंट करेगा। दोनों में नंबर ऑफ लेटर्स कितने? एक दो तीन चार पांच छह सात, एक दो तीन चार पांच छह सात, दोनों में लेटर सात। बात कंफर्म हो गई कि डॉलर रिप्रेजेंट कर रहा है, सिंबल रिप्रेजेंट कर रहा है नंबर ऑफ लेटर्स को। सिंबल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? नंबर ऑफ लेटर्स को, ठीक है। <clears throat> ओके, तो चलो, तो <coughs> यहां पर एक बात पता चल गई, हैश कब यूज हो रहा है? जब हमारे पास कितने लेटर्स है? <coughs> जब हमारे पास चार लेटर्स है। किसी भी वर्ड में चार लेटर्स हो तो सिंबल यूज किया जा रहा है हैश। किसी भी वर्ड में सात लेटर्स हो तो सिंबल यूज किया जा रहा है डॉलर। एक दो तीन चार पांच छह सात। तीन लेटर्स हो तो सिंबल यूज किया जा रहा है at the rate. At the rate ये सिंबल कब यूज किया जा रहा है? जब किसी भी वर्ड में तीन लेटर्स हो।
ठीक है, उसके बाद ये तीन लेटर हो गया, ये पाँच लेटर वाला वर्ड आ गया लर्न, एक दो तीन चार पाँच, पाँच लेटर्स जिस वर्ड में है उसके लिए क्या रिप्रेजेंट किया जा रहा है, परसेंटेज। समझ में आ गया प्रोसेस, प्रोसेस समझ में आ गया, ठीक है। उसके बाद ये तीन लेटर्स हो गया एसोसिएटेड, ए लंबा चौड़ा, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, थक गया, ठीक है। एसोसिएटेड, एसोसिएटेड को क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, स्टार डी, यानी स्टार कब रिप्रेजेंट किया जा रहा है, जब उसमें दस लेटर हो, दस ही थे, तीन छह नौ दस, यस। विथ में चार छोड़ दो, स्पीकिंग में तीन छह आठ, आठ लेटर्स अगर हो तो एम्परसेंट यूज किया जा रहा है। एम्परसेंट कब यूज किया जा रहा है, जब किसी भी वर्ड में, ठीक है। अब देखो डिस्कस का कोड आ सकता है कि नहीं आ सकता है। डिस्कस में जो लॉजिक हमने देखा उसे लॉजिक के हिसाब से चलेंगे। आखिरी लेटर एज इट इज लेना है, आखिरी लेटर ले लिया। लेटर्स कितने हैं इसमें, सात, तीन छह सात। जब सात लेटर्स आ रहे हो तो सिंबल कौन सा यूज होगा, डॉलर। तो इसका आंसर क्या आना चाहिए, डॉलर एस, यानी ऑप्शन बी। मजा आया कि नहीं आया बताओ? <clears throat> मजा आया ना? पहले नन ऑफ दिस कर रहे थे। ओके चलो, ऐसा ही सेम क्वेश्चन है, सेम लॉजिक है, बस आप मुझको कैशे का कोड बता दीजिए, कैशे का कोड बता दीजिए। रिपीट, पूरा क्वेश्चन अगर रिपीट चाहिए तो एक बार वीडियो थोड़ा सा रिवाइंड करके फिर से सुन लीजिए प्लीज। ठीक है, cache last letter as it is लिखना है, लास्ट लेटर ई था, टोटल नंबर ऑफ लेटर्स पाँच थे, पाँच लेटर्स के लिए सिंबल यूज करना परसेंटेज था, तो इसका आंसर आ जाएगा परसेंटेज ही, ऑप्शन ए खत्म। ठीक है, ओके। अभी किसी का तो क्वेश्चन था, कौन सा क्वेश्चन था आप पूछ लीजिए, मजेदार है ये, यस ये मजेदार है। ओके देखो, बहुत सारे लोग, आप में से बहुत सारे लोग बिल्कुल सही डिटर्मिनेशन, सही सोच के साथ इस सफर की शुरुआत की। बस उन दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश समझ लो, डांट समझ लो, गाइडेंस समझ लो, जो कुछ आपको समझना है समझ लो। ये आपका जो इनिशियल मोमेंटम है ना, इसको तब तक जारी रखिए जब तक सिलेक्शन नहीं मिलता। कुछ भी हो जाए, इधर की दुनिया उधर हो जाए, जो सपना आप लोगों ने देखा है उसको पूरे करने के लिए एफर्ट्स कभी छोड़ना मत।
ठीक, ओके। तो आज का पूरा session, first we invest some time then we can solve quickly. Yes Saroj, you are absolutely correct. ठीक है, तो पूरा CODING DECODING रिवाइज कर लेते हैं। CODING DECODING में शुरुआत में हमने तो मज़ेदार कहानियां सुनी, ठीक है। कहानियों में क्या सुना हमने, वो रिवर्स पेयर्स है ना, मियाँ बीबी के झगड़े की कहानी किसी ने मिस की हो तो सेशन का शुरुआत का पार्ट देखना ज़रूर। उसके बाद हमने कुछ पोजिशनल वैल्यूज़ के लिए शानदार ट्रिक देखे। उसके बाद लेटर टू लेटर कोडिंग में क्या-क्या रिलेशंस और पैटर्न्स बनते हैं देखा। चाइनीज़ कोडिंग में बेसिक तरीका क्या है सॉल्व करने का, उसके बाद एग्जामिनर क्या-क्या वेरिएशंस करता है वो देखा। चाइनीज़ कोडिंग के बाद हम लोगों ने ये एक मज़ेदार क्वेश्चन, पीवी के साथ एएस भी तो यूज़ क्यों नहीं, अच्छा पीवी के साथ एएस, ठीक है। एक छोटू सा डाउट मैं सॉल्व कर देता हूँ, फिर एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपको दे देता हूँ। यही क्वेश्चन था, हाँ, पीवी के साथ केएस भी था तो केएस बिलो को क्यों नहीं रिप्रेजेंट करेगा, यही डाउट है आपका निकिता जी, यही डाउट है, बताइए। हाँ यही है। तो देखिए ऐसा है ना, के एस किसी और को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, तो K S, K S, K S, K S represent कर रहा है डोनेट को, तो एक बार एक कोड एक ही इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट कर सकता है, ठीक है। ओके, क्लियर है सबको? निकिता जी डाउट क्लियर हो गया? चलो अब मेरा एक क्वेश्चन है, ये थैंक यू सफेद कैसे हो गया? चलो ये मेरा क्वेश्चन नहीं है, थैंक यू सफेद कैसे हो गया। मेरा क्वेश्चन है ना एक ये है, मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं, ध्यान से सुनना क्वेश्चन को। आई के साथ इज लिखना सही है या आई के साथ एम लिखना सही है, बताओ। आई के साथ इज लिखना सही है या आई के साथ एम लिखना सही है? ये क्या बच्चों वाला सवाल पूछ लिया। ऑफ कोर्स आई के साथ एम लिखना सही है। सक्सेस अगर चाहिए तो थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स सोचना सीखो। आई के साथ इज लिखना भी सही है, आई इज अ लेटर। बता दो ग्रामेटिकल एरर क्या है, बता दो ग्रामेटिकल एरर क्या है। आई इज अ लेटर, मैंने कुछ गलत कहा? नहीं कहा। पर होता क्या है ना, हम जो एक टिपिकल थॉट प्रोसेस बना चुके होते हैं उसी थॉट प्रोसेस से हम आगे बढ़ रहे होते हैं।
ठीक, तो सक्सेस ये जो हमारा टिपिकल माइंडसेट है, ये टिपिकल माइंडसेट ब्रेक करने के बाद में। बस आज के सेशन में मेरी तरफ से इतना ही। उम्मीद है आप लोगों ने सेशन को एंजॉय किया होगा। हाँ, ये आई के इसमें ये होना चाहिए था, इन्वर्टेड कॉमास, है ना, to be more precise Avantika ji. Yes, जो भी क्वेश्चंस आपके होंगे पूछ लीजिए, कमेंट सेक्शन में आपके क्वेश्चंस डाल दीजिएगा। ओके, चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक रिवीजन करते रहिए। और इस सेशन की पीडीएफ जो है आप में से किसी ने डाउनलोड नहीं की है तो पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। पीडीएफ डाउनलोड ऐप पर होगी। Tata, bye bye and take care.